अस्सलाम वालेकुम। Upwork ने एक नया फीचर इंट्रोड्यूस करवाया है जिसको बूस्टिंग का नाम दिया है। इसमें दो तरह के फीचर्स हैं, boosting profiles and boosting project catalogues. इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं बूस्टिंग प्रोफाइल के ऊपर बात करने वाला हूँ, आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे यूज़ करना है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि आपने आप लोगों ने यूज़ भी करना है या नहीं, because मैंने देखा है कि बहुत से इसके एडवांटेजेस भी हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना है और फिर आप लोगों ने डिसाइड करना है कि इस फीचर को आपने यूज़ करना है या नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, राइट साइड पर आपके पास ये फीचर जो है वो आ गया है, Boost your profile. अगर हम इसके ऊपर एड ये पेंसिल आइकन पे क्लिक करते हैं तो ये एक न्यू फीचर है और यहाँ पर आप देखें कि टोटल आपके पास आ रहा है एक इंटरफेस जिसमें आप लोग अपनी ऑडियंस सिलेक्ट कर सकते हैं, स्पेशलिटी सिलेक्ट कर सकते हैं, अपना बजट बता सकते हैं, लिमिट। अच्छा, होगा ये कि ये बिल्कुल एड्स की तरह से काम करता है। फॉर एग्जांपल आपकी प्रोफाइल जो है वो टॉप पे रैंक होगी और उसमें से अगर let's suppose कोई सर्च करता है तो आपकी प्रोफाइल पे लिंक क्लिक्स आएंगे और ना सिर्फ ये बल्कि आप किसी कैटेगरी में भी टॉप पे जा सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ कि सर्चिंग कैसे काम कर रही है। अगर आप यहाँ पर ये टॉप पे देखते हैं सर्च बार आ रही है, यहाँ से आपने ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके टैलेंट चूज़ कर लेना है। ये पहले आप लोगों ने करके ज़रूर देख लेना ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ये कैसे फीचर काम करेगा। तो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ chat G P T for example. जब आप चैट जीपीटी सर्च करेंगे तो जितने भी चैट जीपीटी में काम करने वाले लोग हैं वो टॉप पे यहाँ पर आ रहे होंगे। मगर इनमें से अभी तक मेरे पास जो है एज ए क्लाइंट कोई भी टॉप पे जो है ना वो ऐसा बंदा नहीं आ रहा जिसकी प्रोफाइल के ऊपर आप ये कह लें कि बूस्टिंग वाला फीचर इनेबल्ड हो। सारे नेचुरली ऑर्गेनिकली ही आ रहे हैं। मगर यहाँ पर एक एरिया जो है वो क्लाइंट्स को दिख जाएगा जिन्होंने जिन्होंने बूस्टिंग की होगी उनकी प्रोफाइल पे नज़र आ जाएगा। अच्छा, इसके अलावा भी एक एरिया है जहाँ पर आपकी प्रोफाइल बूस्टेड शो होगी और वो एरिया कौन सा है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जहाँ मैंने एक जॉब पोस्ट की हुई है Upwork के ऊपर एज ए क्लाइंट जिसमें मुझे रिएक्ट जेएस डेवलपर चाहिए था। तो आप देखें कि बहुत सारी लोगों ने प्रपोजल सेंड किए, कोई एक सौ सात प्रपोजल हैं, उनमें में से उनमें से मैंने एक को हायर भी कर लिया है। मगर अगर मैं इस टैब में आता हूँ इनवाइट फ्रीलांसर्स, इनवाइट फ्रीलांसर्स में ये होता है कि आप लोग प्लेटफॉर्म के फ्रीलांसर्स को इनवाइट सेंड कर सकते हैं और सर्च भी कर सकते हैं। जैसे इनवाइट फ्रीलांसर्स के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देखें कि मेरे पास सर्च का एरिया है और इस सर्च वाले एरिया में यहाँ पर सर्च फील है और इसके नीचे वो वाले फ्रीलांसर्स आ रहे हैं जो कि बूस्टेड, जिन्होंने बूस्ट की हुई है अपनी प्रोफाइल। तो ये देखिए मल्टी टैलेंट I am, ये मतलब कोई इसमें वो प्रोफाइल भी अच्छी नहीं है, उन्होंने बूस्टिंग पे लगा दिया और कोई रेलिवेंट भी नहीं आ रहा। मगर मैंने अभी सर्च नहीं किया, एक बात याद रखें। Senior front end developer React Node J S इन्होंने भी बूस्ट की हुई है। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोगों की बूस्टेड प्रोफाइल जो है ना नज़र आ रही है। देखिए लिखा हुआ आ रहा है ना बूस्टेड, ये टॉप थ्री प्रोफाइल में बूस्टेड है। अगर मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ रिएक्ट जेएस तो अगर हम देखें कि कौन से रिजल्ट्स आते हैं, अब ये देखें मेरे पास वो वाले रिजल्ट्स आए हैं जो जो कि सर्च की बेस पे हैं मगर वो बूस्टेड नहीं हैं। मगर ये वो वाले फ्रीलांसर्स हैं जो कि बूस्टेड हैं।
ठीक है, ये वो वाले फ्रीलांसर्स थे जो प्रीवियसली मेरे पास शो हो रहे थे, जो कि बूस्टेड थे। और Upwork ने किस बेस पे इन इनको टॉप पे दिखाया है, क्योंकि मेरी जॉब जो है वो रिएक्ट जेएस के रिलेटेड है। जिन लोगों ने रिएक्ट जेएस अपनी प्रोफाइल में मेंशन किया हुआ है और बूस्टिंग भी की हुई है, तो उनकी प्रोफाइल बूस्ट बूस्ट होके यहाँ पर शो हो रही है। तो आप लोगों को पता चल गया कैसे ये शो होगा। सो, अगर हम वापस जाते हैं तो अब हम इसको मज़ीद पेज को देखते हैं। एडिट के बटन पे जाकर मैं आपको one by one text field जो है वो एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले देखें कि कैटेगरी आपने सेलेक्ट करनी है कि आपकी ऑडियंस की कैटेगरी क्या है। जैसे कि मेरी जो ऑडियंस है उसकी कैटेगरी है web, mobile and software dev. और दूसरी स्पेशलिटी, स्पेशलिटी आपको पता है कि कैटेगरीज के बाद भी स्पेशलिटीज़ जो हैं वो यहाँ पर एग्जिस्ट करती हैं Upwork के ऊपर। तो यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ A I and machine learning, अगर यहाँ पर मुझे मिल जाए। फिर उसके बाद आप बताते हैं Connects कि एक जो क्लिक है उसके ऊपर आप कितने Connects देना चाहते हैं। अब यहाँ पर होगा कंपटीशन। कंपटीशन से मुराद ये है कि जो जो लोग ज़्यादा Connects बेक कर सकते हैं उनकी प्रोफाइल टॉप पे आएगी और जो कम करेंगे वो कम, उस उसकी प्रोफाइल नीचे आएगी। तो अगर आप लोगों ने इस कंपटीशन में विन करना है तो आपको ज़्यादा जो है वो Connects लगानी पड़ेंगी। तो आप टोटल भी रख सकते हैं, डेली भी रख सकते हैं। सो मैं अगर टोटल रखता हूँ, let's suppose Connects, अगर आप क्वेश्चन मार्क भी हाईलाइट करते हैं तो आपको ये एक्सप्लेन भी करेगा। मैं यहाँ पर लिखता हूँ फॉर एग्जांपल फिफ्टी, तो मेरे टोटल में फिफ्टी जो है ना वो Connects लगेंगे पर क्लिक, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। मैं इसको अगर मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपने बूस्टिंग करनी भी है ना, बाकी आप वीडियो तो देख ही रहे हैं, एंड पे मैं आपको बताऊँगा कि बूस्टिंग करनी भी है या नहीं। तो आपने इस नंबर को स्टार्ट करना है, let's suppose ten पे कर लें, फाइव पे कर लें। I think five is is a good number. बहुत सारे लोग आप देखेंगे कि फिफ्टी फिफ्टी भी कर रहे होंगे। और लिमिट्स कितनी रखनी है, अब लिमिट की क्या मुराद है, either set a daily limit और और a total limit so you don't go over your budget. तो मैं यहाँ पर जो टोटल लिमिट रख देता हूँ, let's suppose hundred Connects, मैं हंड्रेड Connects से ज़्यादा नहीं लगाना चाहता। सो फाइव पर क्लिक है और टोटल हंड्रेड है, तो इसका मतलब है कि आपके पास ये इसको डिवाइड कर लें तो फाइव और ये ट्वेंटी क्लिक्स जो हैं वो आपके पास प्रोफाइल पे आएंगे। अच्छा, प्रोफाइल पे क्लिक्स आने के बाद अब ये भी डिपेंड करता है कि आपकी प्रोफाइल कितनी ऑप्टिमाइज्ड है। अगर आपकी प्रोफाइल ऑप्टिमाइज नहीं है तो ये बूस्टिंग का कोई आपको फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि let's suppose आप क्लिक्स तो ले ले आते हैं और आपकी अगर प्रोफाइल में जान नहीं है, अगर आपकी प्रोफाइल में पोर्टफोलियो नहीं है, ऑप्टिमाइजेशन आपने नहीं की हुई, आपने डिस्क्रिप्शन अच्छी नहीं लिखी हुई, आपने जो है वो बाकी जो सेक्शन है वो सही से पूरे नहीं किए हुए, ऑब्वियसली इस फीचर का आपको नुकसान होगा, क्योंकि अब फ्री में आपके पास Connects क्लिक्स तो आ जाएंगे, कन्वर्जन नहीं होगी, क्लाइंट मैसेज नहीं करेगा, क्लाइंट ऑर्डर प्लेस नहीं करेगा, because उसको कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी नहीं है। तो प्रोफाइल अच्छी करनी है। मैंने बहुत सारी वीडियोज़ वैसे बनाई हुई हैं, इसके ऊपर भी आप देख सकते हैं। अब मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ और प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर भी हैं, लाइव वीडियोज़ भी मैंने की हुई हैं जिसमें मैंने प्रोफाइल्स के रिव्यू भी किए हुए हैं। अच्छा, उसके बाद आपके पास आ जाता है एंड डेट। अगर आपने एंड डेट रखनी है तो ठीक है, ऑप्शनल है। मैं चाहूँगा कि अगर आप टोटल लिमिट्स रख रहे हैं, मतलब ये Connects लगा रहे हैं, तो आप इसके ऊपर यूज़ ना करें। अच्छा, यू हैव 156 Connects। अब ये कह रहा है कि आपके पास इतनी Connects हैं और इतनी Connects आपकी जो टोटल है ना वो लग जाएंगी टोटल। अच्छा, एक और बात कि अगर आप इसको टोटल रखते हैं तो थोड़ा सा नुकसान भी है। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको 100 Connects लिखता हूँ, रख देता हूँ टोटल में और आज के आज ही जो है वो 20 क्लिक्स आ जाते हैं, तो इसका मतलब है कि मेरा जो बजट होगा वो सारे का सारा आज ही एग्जॉस्ट हो जाएगा। तो स्टार्ट में जब आपने बूस्टिंग यूज़ करनी है, और वो मैं अगेन बता रहा हूँ कि आपने वीडियो के एंड तक देखना है कि आपने यूज़ करनी भी है या नहीं, तो आपने डेली को ही चूज़ करना है। डेली आप इसका बजट रखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं रख देता हूँ ट्वेंटी Connects, ट्वेंटी Connects से ज़्यादा नहीं, मतलब मुझे फोर क्लिक्स जो है ना वो आते रहेंगे। और दूसरे नंबर पर यहाँ पर आपको ये बता रहा है समरी के बिड पर क्लिक इतना है, लिमिट ट्वेंटी Connects ओनली है, you will receive up to four profile clicks daily. अच्छा, अगर मैं Boost नाउ के बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो बूस्टिंग मेरी प्रोफाइल पे लग जाएगी। अच्छा, अब हम देखते हैं कि आप लोगों की Connects कब कंज्यूम होंगी जब आप लोगों ने बूस्टिंग की हुई है। सो, ये आर्टिकल है जो कि Upwork ने पब्लिश किया है और इसमें इन्होंने मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर ये दिखा देखें कि लिखा हुआ है कि जब आपका क्लाइंट आपकी प्रोफाइल को सर्च करता है और उसके ऊपर क्लिक करता है, a client clicks on your profile when it it is being promoted on the invite freelancers page, जो कि मैंने आप लोगों को पहले दिखाया भी। दूसरे नंबर पर है a client selects the heart option to save your boosted profile, तब भी हो सकता है। और फिर उसके बाद है आपके पास a client selects the invite to job button from your boosted profile. अगर आपको वो इनवाइट करता है, अगर जब जब टैलेंट सर्च किया था हमने, वहाँ पर आपने देखा था कि प्रोफाइल शो हो रही थी। A client selects the hire button from your boosted profile. तो ये चार ऑप्शन हैं जिसकी बेस पे आपकी जो Connects हैं वो लग जाएंगी अगर आप लोगों ने बूस्टिंग की हुई है। मगर अब डिसाइड करते हैं कि आप लोगों ने करना है या नहीं। अच्छा, मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे लोग मुझे व्हाट्सएप पे मेरे कांटेक्ट कर रहे हैं। व्हाट्सएप नंबर मेरा इस वक्त स्क्रीन पे भी शो हो रहा होगा, अदरवाइज़ डिस्क्रिप्शन में भी होगा। और वो मुझे बता रहे हैं कि सर हमारी प्रोफाइल के ऊपर इतने इंटरव्यूज़ आ रहे थे, पाँच से दस डेली इंटरव्यूज़ आ रहे थे, मगर जैसे ही हमने बूस्टिंग वाला फीचर इस्तेमाल किया है हमारी प्रोफाइल पे ज़ीरो इंटर इनवाइट्स आ रहे हैं, प्रोफाइल के व्यूज़ भी कम हो गए हैं और ये सारा मामला जो है वो कम हो गया है। अच्छा, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि Upwork पे जब आप बूस्टिंग का ऑप्शन ऑन कर देंगे तो होगा ये कि Upwork ये समझ जाएगा कि आप लोग बूस्टिंग के लिए रेडी हैं, आप इन्वेस्टमेंट के लिए रेडी हैं, और एल्गोरिदम जो है ना वो परेशान हो जाएगी। एल्गोरिदम आपके पास जो नेचुरल वे में क्लिक्स आ रहे थे वो डिक्रीज़ कर देगी या फिर अच्छे तरीके से उसको हैंडल नहीं कर पाएगी। उसकी वजह है, उसकी वजह ये है कि ये एल्गोरिदम या ये जो वे ऑफ प्रमोटिंग है ये अभी नया है, अभी इसको थोड़ा सा वक्त दें, लोगों को यूज़ करने दें, रिजल्ट्स आएंगे। लिंक्डइन के ऊपर लोग रिजल्ट शेयर करेंगे, मुझे मुझे प्राइवेट में शेयर कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जी इसके इससे फ़ायदा हुआ है, क्लिक्स आए हैं। मगर अगेन क्लिक से कन्वर्जन इंपॉर्टेंट है, पर इस बूस्टिंग के फीचर से पहले मैं समझता हूँ कि आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए अपनी टाइम की, अपनी प्रोफाइल की ऑप्टिमाइजेशन के लिए। अगर आपकी प्रोफाइल ऑप्टिमाइज होगी तो बूस्टिंग का फ़ायदा होगा, बिकॉज बूस्टिंग से ये तो नहीं है कि आपका क्लाइंट जो है वो फ़ौरन से ऑर्डर प्लेस कर देगा, वो आपकी प्रोफाइल पे आएगा। और अगर आपकी प्रोफाइल पे जान नहीं है, उसमें इतनी ताकत नहीं है कि वो कन्वर्ट कर सके, ऑब्वियसली वो फेल हो जाएगा और वो आपके Connects फजूल में ज़ाया होंगे। तो मैं समझता हूँ कि इसको थोड़ा सा वक्त दें, अपनी प्रोफाइल पे ऑप्टिमाइजेशन करें और लोगों के रिव्यूज़ देखें, वीडियोज़ देखें। मैं इसको बूस्टिंग पे लगाऊंगा, मैं एक्सपेरिमेंट खुद करूंगा आपकी खातिर, और फिर उसके बाद उसके रिजल्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। फिर आप डिसाइड करना कि ये फीचर आपके फ़ायदे में है या नुकसान में है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में प्रोजेक्ट कैटलॉग्स के ऊपर बात करूंगा, उम्मीद है वो भी वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। सो स्टे ट्यून्ड। और अगर आप लोगों ने अभी तक अप अलर्ट्स को डाउनलोड नहीं किया तो आप जाएं, अप अलर्ट्स को डाउनलोड कर लें। इसका अफिलिएट प्रोग्राम भी आने वाला है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है बूस्टिंग ये प्रपोजल राइटिंग के अंदर और इस तरह से क्वेश्चन रिप्लाइज। तो आई हाईली रिकमेंड कि आप अप अलर्ट्स को डाउनलोड करें, इसको यूज़ करें। क्रोम एक्सटेंशन में, मोबाइल एप्लीकेशन में, हमारी वेबसाइट भी इस वक्त लाइव है A I dot Upalerts dot app, तो उसको भी आप यूज़ करके देखें। यहाँ पर भी जो है वो आपके पास मज़ीद फीचर्स ऐड किए गए हैं जो कि अभी मोबाइल एप्लीकेशन में नहीं है। So thank you so much for watching and I will see you in the next one. Take care, अल्लाह हाफिज़।